आदर्णिया अद्यक्ष जी आज इस दुखत घटना पर हम सब चर्चा के लिए यहां इकठे हुए हैं हम सब इस विशे से आहात हैं मरने वाला किसी भी धरम का हो लेकिन वो भारतिय था ऐसा मैं मानती हूँ कि वो भारतिय ही था बंगला देश से आयों में कुछ गुसपैटिय हो तो उसकी जानकारी मुझे नहीं है अद्यक्ष जी 51 लोगों की मृत्यू हुई है और 500 लोग अस्पतालों में उपचार के लिए है इसकी पुनागृती देश में कहीं ना हो इस उमीद के साथ हम लोग अपनी दलगत राजनीती से उपर उठकर इस विशे पर चर्चा करेंगे इसकी मैं उमीद तो जरूर कर सकती हूँ लेकिन ये कहना आसान है करना जरा मुश्किल है खास्तोर पर जब कुछ लोगों ने इसके राजनेतिक फायदे उठाए हो और जैसे ही ये इंवेस्टिगेशन सामने आती है तो पता चलता है कि अंकित शर्मा नाम का एक आईवी के अफसर को चार सो बार चाकू मारा गया और पोस्ट मॉर्टन में उसकी अंतरियां यानि इंटेस्टाइन खीच कर बाहर निकाली गई हो आप मुझे बताएए किस दंगे में इस तरीके की हरकत करने का समय होता है और अरे सुनने की कुवात रखिये जी सुनने की कुवात रखिये मैं आपको ये इसलिए कहना चाहती हूँ कि इस तरीके की घ्रणा और नफरत इस तरीके की घ्रणा नफरत फिरफ एक कटर पंती ही कर सकता है और उस कटर बात को पंपाने वाले लोग कौन है आज मुझे लगता है इस सदन को उस पर भी चर्चा करनी होगी और खास तोर पर अगर इसकी डीटेल में जाया जाए तो सीलंपूर का वो इलाका है जहां 2018 में आईसिस का एक मॉड्यूल तोड़ा गया था और बहुत सारे बॉम और बाकी चीज़ें 2019 में उस जखिरे को निकाला गया था तो इसके पीछे ये साज़िशे भी सामने आई है कि PFI के लोगों की कुछ फंडिंग है आईसिस से जुड़े हुए लोगों को इकठा कर रहे हैं और जोर्ज सौरोस नाम के व्यक्ति ने जो कि एक हंगरी से निकला हुआ व्यक्ति जो कि आज अमेरिकन सिटिजन है बहुत बड़ा बिस्निसमेन है एक बिलियन डॉलर उसमें देने का कि भारत के नाशनलिजम को खतम करने के लिए उसमें प्लेज किया है और उसकी जो संसा है ग्लोबल ऑपन ससाइटीज उसमें बोर्ड मेंबर कोई और नहीं बलकि हर्ष मंदर है जो कि एनेसी के भी मेंबर थे और नाशनल एडवाइजरी काउंसिल किस ने बनाई थी कब बनाई थी किस कारण से बनाई थी उसका जवाब तो मुझे 100% मालूम है अधीर जी को बहुत अच्छे से पता होगा और साथ ही जब अधीर जी ने इस तरीके की बाते की है तो मैं इनको मुसॉलमी का एक और कांज बता देना चाहती हूँ इन्होंने का कि हड़गेवार के गुरु मुसॉलमी थे तो शायद उनको पता नहीं कि आपके पीछे जो व्यक्ति बैखे है उनके नाना जी मुसॉलमी की आर्मी में काम करते थे ये भी ज़रा पता कर लीजेगा तो इतिहास के कुछ पन्ने ऐसे होते हैं जो कि हमेशा याद रखे जाते हैं अब जब आप दूसरों के घावों को पुरेचते हैं तो याद करिए कि वो आपकी तरफ भी ज़रूर उठेंगे प्रशन दुख की बात ये है कि इन सब सीजों से एक बात सामने आई कि एक संगठित रंडीती थी और ये संगठित रंडीती उनी शक्तियों द्वारा एक शक्ति प्रदर्शन का तरीका था जो की आज राज़्यतिक समर्थ अपना खोच चुके हैं और इस पूर्धियोजित साज़िश के तहट इस काम को मुकमल किया गया फारुक सैजल फारुक नाम के व्यक्ति जो की राज़धानी स्कूल के नाम से एक स्कूल चलाते है उनका स्कूल सलामत है लेकिन अरुन नाम के एक स्कूल को जला दिया जाता है दोनों भगल में हैं ताहिर हुसेन की इमारत ताहिर हुसेन आपने आम आदमी पार्टी का जिक्र किया तो मुझे लगा कि मैं पीछे ना रह जाओं आपसे तो मैं नाम लेकर बताना चाहती हूँ ताहिर हुसेन जो की आम आदमी पार्टी के पार्शद है उनके घर की इमारत से कई सारी बॉम फेके गए केटापुल्ट यानि गुलेल जिसको कहा जाता है वो गुलेल अरे तुछ गुलेल का इस्तिमाल हुआ और गुलेल का इस्तिमाल इस गंगे में बंदूक और गोला बारी से भी कही आदिक घातक साबित हुआ आप मुझे बताइए किसके घर के उपर लोहे के अंगल को जमा कर गुलेल रखी जाती है और एक साज़िश के तहट हर दस्तिमे घर के उपर एक गुलेल पाई गई हर दस्तिमे घर को इंगित करके गुलेल पाई गई और इटो का जखीरा शायद दिल्ली ने पहले कभी नहीं देखा था ऐसा इटो का जखीरा जो है वो भी यहाँ पे पाया गया कि दिगं के सफाई करमचारियों को समझ नहीं आया कि ये सड़क बनाने की कुवायत है कि बोरियों में भरकर उनको उपपर ले जाया गया मॉल्टोवा जो कॉक्टेल है जिसे पेचल बंबादी फेका जाता है वो इस बारी कॉंटिटी में वहां मिले एसिड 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 अटाक महिलाओं ने उन मुस्लिम परिवारों की महिलाओं ने छट से किये जो कि कभी कोई सोच भी नहीं सकता और ये लोग अध्याग जी मुझे इन लोगों की बात देखते हुए एक एक शेर याद आ रहा है काश पर पारा चड़ाओ तो आईना बन जाता है लेकिन आईना दिखाओ तो पारा चड़ जाता है इन सकता पारा चड़ना तो स्वभाविक है अध्याग जी अध्याग जी इस पत्रों का जखीरा तो हमने देखा ही और जिस तरीके से इने उपपर पहुँचाया गया वो भी सोचने वाली बात है अंकित शर्मा नाम के व्यक्षी को चार्सो बार घाथ किया और उसको मारा इन्हें याद आना चाहिए इन्हें याद आना चाहिए कि रतनलाल है कॉंस्टेबल को मारा गया गोलिया सीधे चलाई गई है और इस सब के बीच में अमिद शर्मा डी सीपी पुलीस वालों का मैं नाम इसलिए ले रही हूँ जो बीज बचाब सर्मे धंके इस पर काबू पाने के लिए उत्रे उनी के साथ मारतीट की गई है और वहाँ पर लगा लगा लगाताथ पिये के दिरोग में ऐसे हत्यारों का इस्सिमाल किया गया हिंसा की घटनाएं हिंसा की घटनाएं हिंसा की घटनाएं 24 सारीक को 12 बजे से शुरू हुई है हिंसा की घटनाएं 24 सारीक को 12 बजे से शुरू होकर 25 सारीक की 11 वजे रात तक खतम हो चुकी है यह इस सरकार की एफिशेंसी है कि 36 गंटे के अंदर इन्होंने इस सब पीजों पर काबू पाया जो लोग पुछते हैं पुलीस क्या कर रही थी ग्रे मंत्री क्या कर रहे थे मैं उनको बताना चाहती हूँ कि इस तरीके की मिसाईलों पर काबू पाने का काम कर रहे थे और ओल्ड मुस्तफा बाद में ओल्ड मुस्तफा बाद में सबसे अधिक एक मिट एक मिट किसी जातियो धर्म का नाम इस बहस मन नहीं लेना है ओके स्पीकर सार स्पीकर सार स्पीकर सर स्पीकर सर कुछ सच्चाईयां जो प्रेस ने चुपाई है इसलिए मैं आपके अधेश का पालन करूँगी मैं आपके अधेश का पालन करूँगी स्पीकर सर मुस्तिफाबाद और मुस्तिफाबाद में सबसे अधिक सबसे अधिग गुनेल पाई गई हैं करावल नगर ईच पत्थर बोरियां उन धरों कर पाई गई हैं मैंने डारेक्टिन देती हैं कोई भी एक ठी झाति धर्म को इनकित परल्लेमेंट के दिवेट में नहीं करेगाँ एकीकर द्राइख जीठ पत्थर और इस तरीके की छीजे जो की घरों के निर्मान के लिए उन घरों पर पाई गई है जहां पर निर्मान कारेट चल ही पाई गई है ये तो सही माइने में जाच का विशे है जाच की जो भी आएगा रिपोर्ट उसमें देखा जाएगा लेकिन करावल अगर शिर्विहाद जहां पर सबसे अधिक जो दंगे का और ये दंगा नहीं कहूंगी मैं कहूंगी एक सोची समझी हिंसा थी उसमें जो पाय गया एक सड़क के दो चौराहे पर एक तरफ अल्व संख्यों के मकान हैं दूसरी तरफ बहु संख्यों के मकान हैं सबसे हरानी की बात है कि अल्व संख्यों के मकान को कोई नुक्सान नहीं हुआ बहु संख्यों के सारे मकान दुकान तहस्तेस हो गई है अब आप मुझे ब वो मुर्दा हो जरूरी नहीं जिन में सास ना हो वो मुर्दा हो जिन में इंसानियत ना हो वो भी कौन से जिन्दा है और उसकी लफतार जो हमें देखने को मिल रही है छोटी छोटी बच्चियों के सामने इन लोगों ने उनको निर्वस्तर करके भेजा है जो ट्यूशन से आ स्कूल के प्रिंसिपल का बयान है आप मुझे बताइए इस सदन में बैठा हुआ कौन सा व्यक्ति साथ देने को राजी है बताइए ऐसी ऐसी हरकत के आप राजी है क्या है राजी है नहीं है ना और और इस सब के बीच में इस सब के बीच में इस सब के बीच में चाहे वो अम मैं आरे हूं कपिल मिश्रा पर लेकिन इस सब के लिए इस सब कारवाई के लिए ब्लेम किसको डिया गया अनुराग ठाकुर को प्रवेश वर्मा को जिनका बयान 20 तारीका था 20 जनवरी का था और 20 जनवरी का अनुराग ठाकुर का बयान था चुनाव के दोरान और ये घटनाए है 23 परवरी की और प्रवेश वर्मा का बयान 28 परवरी का था ये घटनाए 23 परवरी की और इस सब के बीच में ब्लेम किया गया इस सब के बीच में ब्लेम किया गया कपिल मिश्रा को ब्लेम किया गया कपिल मिश्रा पे इल्जाम लगाया और उसको जिम्मेवाद ठहराया शारजिल इमाम की हरकतों के लिए कपिल मिश्रा को जिम्मेवाद ठहराया ताहिर हुसेन की हरकतों के लिए कपिल मिश्रा को जिम्मेवा ठहराया अमान तुल्ला खान के बयानों के लिए कपिल मिश्रा को जिम्मेवा ठहराया उन लोगों को जिनोंने का कबर खुदेगी कपिल मिश्रा को जिम्मेवाद ठहराया कि भारत के प्रधान मंत्री को जो कातिल कहने का रुद्बा रखते हैं कपिल मिश्रा को जिम्मेवाद ठहराया जो अभी तक बहुत तमीज तहजीद की बाते कर रहे थे भारत के ग्रह मंतरी को तड़ी पार कहने के लिए कपिल मिश्रा को जिम्मेवार ठहराया वहाँ पर लड़कियों के सामने उल्टी हरकते जिन पुरुशने की उनके लिए कपिल मिश्रा को जिम्मेवार ठहराया सारुख फैजल को बचाने के लिए कपिल मिश्रा को जिम्मेव के लिए कपिल मिश्रा को किस-किस चीज़ के लिए जिम्मेवार ठैरा होगे जब यह सब राइटिंग के लिए इस अब हिंसा के लिए कुछ और ही लोग थे और यह किस सरीके कब और मैं इसके लिए सही माइने में प्रेस के कुछ लोगों को जेन्यू जानिया आप इस पूरे प्रक्रण को देखिए आप पाएंगे कि ये सब चीज शुरू हुई C.A. का सो कॉल विरोध को लेकर C.A. के विरोध में सबसे पहले जेन्यू के कुछ चात्र खड़े हुए और सबने समझा ये तो C.A. का विरोध है अब C.A. का विरोध किसलिए कि कुछ अल्व संख्यक जो की पाकिस्तान में अल्व संख्यक है भारत में 25-25 साल से पड़े हुए है उनको किसी सरकार में हिम्मत नहीं थी उनको नाग्रिक्ता देने की और उस सब के बाद में वो मामला शिफ्ट होता है जामिया में जामिया में पुलीस थोड़ी सक्षी करती है तो पुलीस को डिफेंसिव करके कि ये पुलीस जो है वो व्यक्ती की बोलने की आजादी के खिलास है ऐसा इल्जाम पुलीस पर लगा दिया जाता है तो पुलीस थोड़ी डिफेंसिव हो जाते कि भाईया मोधी जी के राज में सब को बोलने की आजादी हरकते करने की आजादी है आप शाहीन बाग से लेकर सारा प्रक्रण अगर आप देखते हैं जामिया के बाद में 14 दिसंबर 2019 को अरे उससे पहले की फुटेज भी देखो अध्याग जी वो लाई फुटेज उससे पहले की भी देखो जो मार्स आक्टर के लाईगरी में मुपर गमच्छा बैट पहन सर बैख जाते किताबे बंध होके पहना शुरू करते हैं वो फुटेज भी देखनी चाहिए अध्याग जी 14 दिसंबर को रामलीला मैदान में कॉंग्रेस की एक रैली होती है उस रैली में सोनिया जी का बयान है आरपार की लडाई होगी सड़कों पर सब निकलो प्रियंका जी का बयान है प्रियंका जी का बयान है कि कायर होते हैं जो घर से नहीं निकलते राहुल जी यहाँ बेटे इन्होंने भी काफी उतेजनाथ मक्त बयान दिये 14 तारीक के इन सब बयानों के बाद 15 दिसंबर को शाहिन बाग में लोग बैखना शुरू कर देते हैं और शाहिन बाग 14 के बाद 15 से ये हर्टा शुरू होती है तीन महीडे तक बिल्ली की सड़कों को रोग कर ये लोग बैखते हैं और उसके बाद 17 तारीक को 17 तारीक को उमार खालिद का बयान है कि Donald Trump देश में आएंगे और हमें सड़कों पर उतरना है उनको बताना है कि हिंदुस्तान के हुक्मरान जमता के खिलास है 19 तरीक को वारिस पठान का बयान है कि हम 15 प्रतिश्यत भले ही हो 85% पर भारी पड़ेंगे अब आप मुझे बताईए कि इन सब चीजों के लिए आप कपिल मिश्रा को जिन्मेवाद ठहराएंगे इन सब के लिए आप दिली पुलीस को जिन्मेवाद ठहराएंगे उक्साने का काम और कटरपंदी का काम तो इस देश में बहुत दिन से चल रहा था और अरे भाया अगर अगर रोख दिया होता तो आप ही कहते इस देश में बोलने की आजादी नहीं है अपने विचारों की आजादी नहीं है विचारों और इसी की वज़ा से पुलिस डिफेंसिव मोड में थी और कुछ जजिस कुछ के मैं नाम नहीं लूँगी लेकिन जजीज कुछ का मानना है जब तक धर्ना हिंसात्मक ना हो तब तक पुलीस कारवाई नहीं करेगी अब धर्ना कब हिंसात्मक होगा ये बैठ के कौन तय करेगा ये कौन तय करेगा और जिन जजीज के इन्होंने नाम लिये इनको बहुत experience है जजिस के appointment से लेकर बाखी चीजे लिखवाने का इसलिए ये जानते हैं क्या क्या होता है इनको ये नहीं पता कि बिना recommendation के सरकारे ट्रांसफर नहीं करते हो ट्रांसफर ही क्या था ट्रांसफर तो पहले हो चुका था मैं तो कहूंगी एक दिन कि आई बी की जो report है ना कुछ लोगों के बारे में उनको public कर देना चाहिए ये सबको समझ आ जाएगा कि किसका ट्रांसफर क्यों करके हुआ है अद्याख जी अद्याख जी अद्याख जी अरे कर देना चाहिए अद्याख जी आपको ये सोचकर मज़े कम से कम सोचकर ये दुख जरूर होता है कि इस देश के अंदर जहां हम विकास की राजनीती करना चाहते हैं और पिछले पाँच साल उसी विकास की राजनीती की है कुछ लोगों ने जब इस देश के अंदर लोगों को प्रधान मंत्री आवास योजना में घर दिये गए लोगों का मजब देखकर दिये गए थे जब गैस के सिलिंडर दिये गए तो मजब देखके दिये गए थे आयूश्मान भारत का फाइदा दिया गया तो मजब देख के दिया गया ये लोग कैसे उस बात को भड़का सकते हैं मैं I can think that rank and file of minority community may not understand the nitty-gritty of law because of the limitations लेकिन यहां बैठे वे जितने नेता हैं वो तो सब बहुत पढ़े लिखे हैं उनको ये बात समझ नहीं आ रही वो क्यों इस तरीके की अववाय पहलाने में लगे हुए हैं जिससे देश बिखरे यही कारण है अकलियत में तो कारण ये है कि वो लोग जो इस्लामिस्त हैं वो इस देश में कभी legislature में बहुत एमियत नहीं रखते थे कभी उनकी संख्या बहुत ज़ादा नहीं थी लेकिन veto power अपने vote bank की राजनीती करते हुए उसको जरूर exercise करते थे और अगर वो veto power को exercise नहीं करते तो जाहिर है 370 जो की temporary provision था कब का हड़ जाना चाहिए था 3 तलाग खानून ने कभी मान्यता नहीं दी कभी हड़ जानी चाहिए थी सर मैं बताना चाहरी हूँ आप सुनिये थोड़ा patiently राइस का संबन तो ये सब grew up हो रहा था ना मैं अभी बताती हूँ आपको थोड़ा patiently समझे 370 तीन तलाग uniform civil code ये सब तो भारत के संबिदान में लिख्यूई चीजे हैं 1952 से आज तक खत्म हो जानी चाहिए थी लेकिन ये चीजे खत्म क्यों नहीं हुई ये खत्म इसलिए नहीं हुई क्योंकि एक islamic zamaat की एक veto power चलती थी और जिसको शासन में रावा था अगर वो उस no-gone zone को disturb करता था तो समझे कि शासन में आप आही नहीं सकते लेकिन जब से ये सरकार शासन में आई तो उसने वो no-gone zone का हमेशा violation किया और यही कारण है कि ये तड़प CA के रूप में सामने आई क्योंकि ये मानने को मैं राजी नहीं हूँ कि जितने मुखिया यहां बैखे हैं उनको CA कानून समझ नहीं आया मैं जानती हूँ कि वो इस कानून को बहुत अच्छे से समझते हैं और मैं मानती हूँ कि वो बहुत पढ़े लिखे हैं लेकिन बाब जो दूसके वो लगातार आम जनता को गुमरा करने का काम कर रहे है वो लगातार लोगों को भड़काने का काम कर रहे है इसके जिन्मभारी भी लेना सीखो अध्याग जी ये वोट बैंक की राजमिती वोट बैंक की राजमिती जो है वो चला रही थी इस देश को लेकिन 2014 के बाद से वो वोट बैंक की राज़िती समाप्त हो गई लोग तूट जाते हैं एक घर बनाने को लेकिन तुम तरस नहीं खाते बसियां जलाने को और कुछ लोगों का तो अगर आप इतिहास उठा के देखे तो वो बसियां जलाने में माहिर हैं मैं एक आकड़ा आपके सामने प्रस्तुत करना चाहती हूँ अध्यक जी जो कि इस देश में दंगों से संबंदित है कोई बहुत अच्छी बात नहीं है लेकिन फिर भी मैं ये आकड़ा आपके सामने प्रस्तुत जरूर करना चाहती हूँ कि देश में हिंसा हुई नहरू जी का भी नान लिया गया था कि कॉलर पकड़ लिया मैं वैसे बात नहीं करना चाहती लाहोर में भी ऐसा हुआ था 1946 में और उन्हों ने का था तो मैं क्या करूँ और ये मेरे अपने परिवार्ट का विशे है मैं आज वो उस बात को दोराना नहीं चाहती तो क्या रव मेंटेड है 1950 से 1964 के बीच में इंडरा गांधी जी के राज में 1966 से 1987 और 1980 से 1984 के बीच में 337 दंगे इस देश में हुए एमर्जेंसी की मैं बात नहीं कर रही है राजीव गांधी जी के राज में जो की 1984 से 1989 तक का था 291 दंगे इस देश में हुए 1194 दंगों में से कॉंग्रेस का इतिहास है कि 871 दंगे उनके शासनकाल में हुए जिसका टोटल परसेंटेश 73 परसेंट आता है 73 परसेंट दंगों के जिन्देवार लोग यहां बैठे हैं और जब इनको हम शहर और बाकी तरीके से जब देखते हैं तो उसमें आता है कि 10 बड़े दंगे 18 जो बहुत बड़े भ्यानक दंगे इस देश के हुए है 18 बड़े दंगे कॉंग्रेस की एलाइज और कॉंग्रेस के शासन में हुए हैं तीन प्रेजिडेंट रूल के दौरान हुए हैं चार अन्य दलों के बीच हुए हैं और केवल एक दंगा जिसको यह बार-बार याद करते हैं वो गुजरात लेकिन गुजरात का अगर इतिहा हम याद करें तो लोग हैरान होंगे कि गुजरात में हर साल दंगे होते थे और 2002 के बाद एक भी दंगा नहीं हुआ है अद्यग जी ये वो लोग हैं जिसके किरदार पे शैतान बी शर्मिंदा हों डाने जी जिसके किरदार पे शैतान बी शर्मिंदा हों वो आए हैं यहां हमें नसियत करने हुए अध्याश जी दिल्ली की जनता क्योंकि मैं दिल्ली से हूँ और आज राजने से एक ना लहे लेकिन मैं यह बताना चाहती हूँ कि दिल्ली की जनता आज वाकई रो रही होगी क्योंकि उन्हें अपनी गलतियों का खाम्यादा भुगत रही होगी फ्री बिजली फ्री पानी फ्री बस का किराया यह सब सोचकर करोडों की जो संपत्ती नश्ट हुई है वो याद कर रहे होंगे और अब मुझे लगता है इस शेहर को जरूरत है एक फ्री इंटर स्टेट बाती ताकि लोग परिशान होकर जो बिजली शेहरों से दिल्ली आते थे वापस अपने अपने शेहर जाकर ज़रा शान्ती को महसूस कर सकें और महफूज महसूस कर सकें अद्यख जी अद्यख जी मैं एक कहने का तरीका है कि जिन लोगों ने दिल्ली को परिशान किया आज वही मज़रम लगाने की बात कर रहे हैं अद्यख जी इन्होंने बात की 84 के दंगों की मनमौन सिंग जी की बात की मैं उनको ये बताना चाहती हूँ कि वो भूल गए लोग आज मुख्य मंत्री के पत्पर भी विराजमान हैं कुछ लोग भूल गए मैं इनको ये भी बताना चाहती हूँ कि 36 गंटे के अंदर जो की बहुत ही भ्यावा रूप ले सकते लेकिन 36 गंटे के अंदर इन दंगों पर कंट्रोल किया गया जिसकी तैयारी आज अगर हम हाइंसाइट में देखे तो महीने बड़ से चल रही थी नीरो नीरो वास फिडलिंग नीरो वास फिडलिंग विन रूम बर्लिंग अधिक शुड रमेंबर दो रूप लेकिन गाजीव गांदी की बड़ा पेड गिरता है तो दर्ती हिलती है अधिक जी बिल्ली के एंपीज कहा थे बिल्ली के एंपीज जब दंगे हो रहे हैं तो सड़कों पर उतर कर उसको बेकाबू नहीं होने देना चाहते वो चाहते कि पुलीस अपनी कारवाई करे और पुलीस कारवाई करेगी अब आप अपने नेता से पूछ लीजे वो कहा पाकिस्तान और टेरिजम के ये खिलाफ जरूर है लेकिन ये भूल गए कि उनी के डर के मारे इन्होंने इतने दिन हिंदु शहनातियों को आज तक नागरिकता नहीं दी जो 25-25 साल से यहां पड़े हुए हैट स्पीचिस हैट स्पीचिस तो जितनी गिनवाई हैं उमार खा का नाम लिखते युनाइटिड अगेंस्ट हेट लेकिन ठीक उसके खिलाफ काम करते हैं वो हेट का प्रॉपिगांडा ही करते हैं ऐसी डिसेप्टिव राजनीती चल रही है इन्होंने ये भी कहा कि अजीट डोवाल को क्यों दरना पड़ा अरे भाई NSA हैं NSA जो की सिक्योरिटी का इंचार्ज है वो उतरे तो मसीबत और ग्रेम मंत्री का जब आप पूछते हैं तो वो सुपरवाईजरी बोडी है और उनको पता है इस बात का बहुत अच्छी तरीके से कि अगर वो किसी भी दंगा क्षेत्र दंगा पीड स्थाने में जाके बैठ जाये क्या ताकि पुलीस उनकी निगरानी उनकी तरफ ही देखने लगे और अपना काम ना करे क्या चाहते हैं आप 24 तारीक को दिल्ली में जब हिंसा भड़की ग्रे मंत्री अपने निवास पर शाम 7 बजे और इसलिए मैं आपसे पूछती हूँ कि आप किस तारीक की बात कर रहे हैं दंगा 26 तारीक को शुरू हुआ है बारा साड़े बारा बजे दिन में और साथ बजे एक उच तरिये बैठक बुलाई गई जिसमें राश्ट्रिय सलाकार ग्रे सचिव आईबी के निदेशक आईबी के अन्य उच अधिकारी और डिल्ली के पुलीस आयुक सब लोग शामिल थे ग्रे मंत्री ने हिंसा का विस्तार से आकलन लिया और पुलीस को सक्ट से सक्ट कारवाई करने का आदेश दिया ये राज को एक बजे तक लगातार इस्थिती का आकलन करते रहे 25 फरवरी को ग्रह मंत्री ने दिन की शुरुआत ग्रह मंत्रा लेके अधिकारियों के साथ समिक्षा बैठक से की इसके उपरान दोपेर बारा बजे ग्रेम मंत्री ने नौट ब्लॉक में प्रमुक राजनेतिक दलों और अधिकारियों के साथ दिल्ली की इस्तिती पर एक बार और बैठक ली इस बैठक में श्री अनिल बैजल, उप्राजेपाल दिल्ली, अर्विन केजरिवाल, मुख्य मंत्री दिल्ली, सुभाष चौपडा, अध्यक्ष कॉंग्रेस दिल्ली, श्री मनोश तिवारी भाजपा अध्यक्ष, दिल्ली से श्री रामवीर विदूडी, दिल्ली विदान में विपक्ष के नेता और अन्य लोग उपस्तित थे, इस बैठक में ग्रह मंत्री ने उपस्तित लोगों से अनुरोद किया, कि दलगत राजनीती से उपर उठकर इस्तिती को नियंप्रित किया जाए, ग्रह मंत्री ने सभी राजनेतिक दलों से अपील की, कि वे लोग, ल रियाप्त अफवाओं को दूर करने के लिए अपने सांसदों, विधायकों, पार्शदों और पार्टी कैडर को जनता के बीच और प्रभावित इलाकों में वरिष्ट पलिस अधिकारियों के साथ बेजे, उन्होंने दिल्ली पुलीस को भी जनता के साथ बाचीत शुरू क करने और जनता के बीच विश्वास बढ़ाने के लिए स्थानिये अमन समीतियों के साथ काम करने का निर्देश दिया, इसके बाद पुन्ह दिल्ली में इस्थिती का मुल्यांकन करने के लिए नौर्ट ब्लॉक में ग्रह सचिव और निर्देशक आईदी के साथ बैठक की दिल्ली पुलीस को सशक्ट करने के लिए श्री एन श्रिवास्तव को विशेश आयूक कानून एवं व्यवस्था नुक्त किया गया शाम साड़े छे बजे ग्रह मंत्री ने अपने आवास पर ग्रह सचिव आईपी के निदेशक डिप्ती एनसे दिल्ली पुलीस आयूक श्री एसन श्रिवास्तव और अन्य अधिकारियों के साथ लंबी बैठक की इस बैठक में शांती बहाल करने और दिल्ली में कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए सक्ष वैसले लिए गए ग्रह मंत्री ने दो बजे सुबा तक इस्थिती का आकलन किया 26 परवरी को ग्रह मंत्री ने दिल्ली की इस्थिती के बारे में जानकी प्राप्ट करने के लिए वरिष्ट अधिकारियों के साथ सुबा समिक्षा बैठक ली इसके उपरान ग्रह मंत्री ने दिल्ली की इस्थिती के बारे में मंत्री मंडुल को अबगत कर आया क्याबनेट की मीटिंग की बात कर रहे थे इसके बाद दिन में श्री अमिशा अले ग्रह मंत्री ने दिल्ली की स्थिति के बारे में ग्रह सचिव और आईबी के साथ बैकर की शांको ग्रह मंत्री ने दिल्ली की स्थिति के बारे में समिक्षा बैकर की जिसमें राश्ट्रिय स अलाकार ग्रह सचिव आईवी के निदेशक दिल्ली पुलीस आयूप विशेश आयूप वरिष्ट अधिकारी उपस्तित थे 27 फरवरी 2020 सुबा ग्रह मंत्री ने दिल्ली के व्यात इस्तिती के बारे में ग्रह मंत्रा लेके अधिकारियों के साथ समिक्षा बैठक ली इसके बाद सुरक्षा की समिक्षा के लिए ग्रह सचिव आईवी के निदेशक के साथ नौर ब्लॉक में दो और बैठके की शाम में ग्रह मंत्री ने दिल्ली की समग्र इस्तिती की जानकारी प्राप्ट करने के लिए ग्रह सचिव, आईडी के निदेशक, दिल्ली पुलीस आयूप, विशेश आयूप और अन्य वरिष्ट अधिकारियों के साथ नौट ब्लॉक में लंबी बैठक की अब भी आप जानना चाहते हैं, ग्रह मंत्री क्या कर रहे थे अध्याख जी, एक साल पहले मैंने एक किताब न्यू डेली कॉंस्पिरे सी लिखी थी और उसमें एक शब्थ था, प्लिटिकल लाइओलोजी प्लिटिकल लाइओलोजी, अधिकल लिखी नाइवलोजी is the art of using लाइव as a weapon in politics, and this is precisely what opposition is doing today, अध्याँ धी, create real answers, उसमें कुछ advise है, ने पढ़ते हूँ, और मुझे नहीं मालूमता की जो मनगडन kitab है, वो सच होने जा रही है इसको advise किया गया, what's happening in the current politics are true enactment so like the fiction some international powers have succeeded in creating many freelancers of chaos in india who are constantly working for their sponsors against the interest in india bring all of them together organize them and finance them and coordinate with them to spout multiple voices opposition from across different fields academia literature art and culture and these merchants of chaos is what is being enacted out today art which you are giving you are giving you the merchants of chaos who are working in the country and I am not sure that many people are working in this sinister plot and this is what is being I am not sure that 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 it is not about saving democracy it's not about Constitutional preserving spirit of secularism in India putting up Indian flags and reading preamble of Constitution I want to give the opposition to a particular point that they talk about the word in the preamble in socialist secular world then it was in 1976 and it was amended in that preamble in that moment it was amended when the opposition कित्यों को जैल गजशे जईज़े जब जबेदानी सेक्गिलर है ने हमारे विचार को सेक्गिलर है हमारे विचारों को सेक्गिलर हों कि इसी के कहने की जरुब नहीं है और यही कारणे हैं हमोद कि एक Dop तोन लाइन में में बात जरूर कहना चाहती हूं कि इन्होंने कहा कि इसाई धर्म में इसाई धर्म में 52 स्रके और यहुदियों के 51 स्रके हैं और मेरे धर्म के अंदर एक दिन ऐसाavan गा कि 73 arise पुआल जी पात की कि इस सेक्षिलर देश के अंदर वो 73 फिरके हैं कोई भी मुसलमान मौनने वाले देश ones नहीं है वह कभी सुननी को शीया नहीं पसंद किसी को मodaयी पसंद किसी को 1000 पसंद यह यह देश है सो कॉल हिंदु राष्ट्र जिसके अंदर तमान फिर्के मौझूद है और उसका कारण ही यहाँ के बहुत संख्यक है मैं अंत में ग्रै मंत्री जी को एक बात कहना चाहती हूं कि आप में जो भी राच्र हित के मंत्री जी के नित्यत में इस देश में काम हुए है आप उन कामों को जारी रखिये क्योंकि वही देश निर्माण के सब को एक सुत्र में बानने वाले काम है और बहुत संख्यक भले ही चुप है लेकिन वो चुपी के साथ आपके साथ चटान बनके खड़ा हुआ है सुजन में चोट खाता है छेनी और हतोडी का वही पाशान मंदिर में भगवान होता है